नमस्कार dear students and welcome to lecture series of PT's IAS Academy. हमारी इस नॉलेज लेक्चर सीरीज में मैं संदीप मानोधने आपका पुनः स्वागत करता हूं। आज हम आ गए हमारे फोर्टीन सेशन पर और ये होगा साइंस और टेक्नोलॉजी की क्लास। आज साइंस और टेक का हमारा पांचवा सेशन आ गया। हमने पिछली बार कॉन्सेप्ट्स वन टू थ्री पढ़े थे, आज हम पढ़ेंगे फोर फाइव सिक्स। तैयार हैं आप प्यारे साथियों? यूपीएससी का साइंस और टेक्नोलॉजी का सिलेबस आपके सामने है। तो कल की क्लास आपको कैसी लगी? कल मैंने रूरल इकोनॉमी पर, इंडियन इकोनॉमी का, रूरल इकोनॉमी का पहला हिस्सा कवर किया था। अच्छे से देखा आपने सेशन? कितने लोगों ने अभी तक के पूरे चौदह सेशन अटेंड किए हैं, पीडीएफ्स डाउनलोड किए हैं और प्यारे प्यारे कमेंट किए? जरा एक बार कंफर्म करो भाई, तो मुझे पता तो चले कि तुम में से कितने लोग हो जो मेरे साथ लगातार जुड़े रहोगे आगे तक। सीरीज तो लंबी जानी है। आप में से कितनों ने अपने साथियों को हमारे चैनल को सब्सक्राइब करवा दिया है, एक बार कंफर्म करो। और हर सेशन को बराबर देखना है, पढ़ना है, समझना है और लाइक और शेयर तो करना ही है। ये सिलेबस है, इसी को हम पढ़ेंगे। बहुत लंबी यात्रा है, इसको बिट्स एंड पीसेस में हम कवर करेंगे, क्योंकि एक बहुत फेमस कहावत है ना, how do you eat an elephant, bit by bit, piece by piece. तो मैंने अभी क्या क्या समझाओ साथियों, उम्मीद करूंगा हमारे एक्सपीरियंस का आपको लाभ अच्छे से मिल रहा है। एंजॉय करें, नॉलेज इज अ जर्नी, ये कोई डेस्टिनेशन नहीं होता है और इस जर्नी को एंजॉय करते आना चाहिए। तो एंजॉय आप हमारे साथ एस एन टी क्रैकर भी बहुत अच्छे से करोगे भैया। पच्चीस सेशंस में मैं आपको साइंस और टेक्नोलॉजी का यूपीएससी का पूरा सिलेबस बहुत तगड़े ढंग से कराऊंगा। हर क्लास एक घंटे की होगी, आप छः महीने तक उसको रिवाइज कर सकते हैं। आपको हर सेशन का शानदार स्टडी मटेरियल, एक बहुत शानदार क्विज मिलेगा। तो ये speaking the language of S N T with confidence का जो हमारा कोर्स है छः जुलाई से आ रहा है। आज के आज एनरोल कर लें और जो सिंसियर स्टूडेंट्स हैं वो कॉम्बो कोर्स के लिए जाइए। Great value for money, four courses rolled into one. आज का काम शुरू हो चुका है भैया, कॉन्सेप्ट फोर फाइव सिक्स। आज हम सबसे पहले एक मिनट लगा के जरा खुद के ब्रेन सेल्स को एक्टिवेट करेंगे, क्विक रिवीजन ऑफ लाइट्स। उसके बाद हम चलेंगे प्यारे दोस्तों concept four viruses versus bacteria, फिर हम आएंगे कॉन्सेप्ट फाइव Giant Viruses, उसके बाद आएंगे concept six Universe's phone number. जी हाँ, इस यूनिवर्स का एक फोन नंबर भी है और फिर मैं आपको क्वेश्चंस दूंगा। एक्साइटेड? शुरू किया जाए। याद रखिएगा दोस्तों, ये सारे कॉन्सेप्ट जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं ये सब आपस में इंटरलिंक्ड हैं। एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा, तीसरे से चौथा। साइंस और टेक्नोलॉजी में कोई भी चीज़ ऐसी स्टैंड अलोन नहीं होती। ये आपने हमारे पिछले लेक्चर में महसूस कर ही लिया होगा जब हमने वायरसेस के प्रकार और उनके दस प्रॉपर्टीज और बैक्टीरिया पे बात की थी। तो उसी को आज फिनिशिंग टच हम देने वाले हैं। एक चीज़ और, हमारी नॉलेज सीरीज में आप अटेंड कर रहे हैं, मज़ा आ रहा है, तो जितने भी लेक्चर्स आप करते हैं, इंडियन इकोनॉमी में करते हैं, एस एन टी में करते हैं, Environment Ecology में, आप अगली क्लास में क्या पढ़ना चाहते हैं कमेंट थ्रेड में बिंदास लिखने का।
कीप गिविंग योर सजेशंस. हमारे सजेशंस हमारी टीम जो है नोट करती है आपके सजेशंस, और उसमें से बेस्ट हम उठा के उसके ऊपर आगे कहीं ना कहीं कवर कर देंगे। तो बिल्कुल लिखते चलिए, हर स्टूडेंट बताए उसको क्या-क्या पढ़ना है, और इसी से सबको एक दूसरे को मोटिवेशन भी मिलेगा। तो प्यारे दोस्तों, हमने क्या देखा पिछली क्लास में? हमने स्ट्रक्चर ऑफ लाइफ पे बहुत अच्छी बात की, कैसे हमने 450 करोड़ साल में पृथ्वी पर जीवन का विकास होते देखा। हमारा लास्ट यूनिवर्सल कॉमन एंसेस्टर कब, कहाँ, कैसा रहा होगा, ल्यूका, उस पर भी हमने बात की। यूकैरियोटिक वर्सेस प्रोकैरियोटिक, तो मुझे जल्दी से बताइए आप क्या हैं, यूकैरियोटिक हैं या प्रोकैरियोटिक हैं? हमारे जीवन के चार आधार स्तंभ ऑर्गेनिक मैक्रो मॉलिक्यूल्स, इन चारों में से एक भी हट जाएगा तो जीवन ही समाप्त हो जाएगा। ये अच्छे से क्लियर है ना? तो पृथ्वी पर जितना भी जीवन है इन चार मैक्रो मॉलिक्यूल से संभव है। फिर मैंने आपसे कार्बन की कुछ स्पेशल प्रॉपर्टीज पूछी थी, इतने बढ़िया बढ़िया आंसर कमेंट थ्रेड में लोगों के आए, मजा आ गया। तो ऐसे पार्टिसिपेशन का लेवल अच्छा रखें और ये सब सिलेबस का हिस्सा है। फिर हमने बात की थी टेन फैक्ट्स ऑन Viruses, एक एक चीज़ हमने पढ़ी। फिर हम आ गए थे टेन फैक्ट्स ऑन Bacteria पर, और ऐसा करके हमने चीज़ों को समझा था। तो प्यारे दोस्तों, relative sizes of various particles पर भी अच्छी चर्चा हुई थी, आज बहुत काम आएगी। तो शुरू करते हैं Viruses versus Bacteria. क्या-क्या पढ़ेंगे इसमें? तो यहाँ हम विषाणु बनाम जीवाणु पढ़ने जा रहे हैं। काफ़ी अच्छा, काफ़ी टेक्निकल टॉपिक है और बहुत अच्छे से मैं आपको पढ़ाऊंगा। कितने प्रकार की कोविड वैक्सीन्स बन रही हैं इस पर फिर से एक बार नज़र डाल लेंगे, क्योंकि ये तो पूछा ही जा सकता है। ठीक है, तो देखिए होता क्या है प्यारे दोस्तों, जब हम बैक्टीरिया और Viruses की बात करते हैं, फंडामेंटली दोनों का प्रवृत्ति, स्वभाव, नेचर, स्ट्रक्चर सब कुछ अलग होता है। लेकिन कुछ कुछ चीजें ऐसी होती हैं जहां ये एक समान बीमारियां हमारे शरीर में क्रिएट कर देते हैं। एक और हम Viruses को बोलते हैं कि भैया common cold, flu, sore throat के लिए जिम्मेदार है, तो वहां तो एंटीबायोटिक्स काम नहीं आएंगे। जो विषाणु होते हैं इनके ऊपर एंटीबायोटिक्स काम नहीं आते। मैंने पिछली क्लास में आपको सुपर बग के बारे में बताया था, याद है ना? सुपर बग, बग यानी कीड़ा यानी माइक्रोब। तो वो सुपर बग्स क्या हैं? ऐसे माइक्रोब्स, ऐसे बैक्टीरिया जो अब रेजिस्टेंट हो गए हैं एंटीबायोटिक्स के प्रति, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस उनमें डेवलप हो गया, एएमआर। ये जो आज पैंडेमिक चल रहा है कोविड का, ये तो एक वायरस से आ रहा है, लेकिन वैज्ञानिक ऐसा कह रहे हैं कि अगर समय रहते एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस या एंटी बैक्टीरियल रेजिस्टेंस को रोका नहीं गया तो पूरी दुनिया में एक इतनी भयानक महामारी आएगी जहां हमारे एंटीबायोटिक्स काम करना बंद कर देंगे। डेढ़ सौ के आसपास कैटेगरी के एंटीबायोटिक्स हैं और नए नए बना पाना बहुत मुश्किल होता है, वो बनते भी बेसिकली बैक्टीरिया की मदद से ही और बहुत समय लगता है। पहला कौन सा था बताइएगा दोस्तों जिसने पहली क्रांति लाई? आपको एक बात पता है, आज से डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ साल पहले अगर किसी भी व्यक्ति को कोई बड़ा घाव हो जाता था तो उससे उसकी मौत भी हो सकती थी। आज आपको शरीर में कितना भी बड़ा घाव हो जाए, you have a proper medical treatment. तो जादू हुआ है मेडिसिन में, क्योंकि एंटीबायोटिक्स आ गए, एंटी इन्फ्लेमेटरीज आ गए, एनेस्थेटिक्स आ गए, ऑटोक्लेव्स आ गए, वैक्सीन्स आ गई, तो ये तो जादू है। और इसने ह्यूमैनिटी के आकार को, हमारी आयु को बढ़ाने में कितना बड़ा रोल प्ले किया है। तो ऑटोक्लेव एक शब्द मैंने यूज किया था, बताइएगा, बड़ी जादुई चीज होती है भैया, जल्दी से बताएँ। तो बैक्टीरिया और वायरसेस में कुछ कुछ बीमारियाँ दोनों से हो सकती हैं, सेम बीमारियाँ, और कभी-कभी उस केस में एंटीबायोटिक काम कर सकता है, बट अदरवाइज कभी भी नहीं। समझ में आया? और बैक्टीरिया के लिए तो खैर एंटीबायोटिक्स ही दवा होती हैं, क्योंकि ये जीवाणु अर्थात बैक्टीरिया और ये विषाणु अर्थात वायरस अपने ढांचे में ही अलग होते हैं, तो उनका मेडिकेशंस के प्रति रिस्पॉन्स भी अलग होता है, दवाइयां अलग होनी चाहिए। बैक्टीरिया जिंदा जीव होते हैं और ये एक सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म होते हैं, इनके पूंछ भी होती है और वो पूंछ की मदद से प्रति सेकंड बहुत तेजी से भाग भी सकते हैं, जो काम वायरसेस नहीं कर सकते। इनकी सेल वॉल भी होती है और इनके अंदर स्वयं में वो सारे कंपोनेंट्स होते हैं बैक्टीरिया में जिससे वो जिंदा रह सकें, रिप्रोड्यूस कर सकें, अपनी संख्या बढ़ा सकें। ये काम वायरसेस नहीं कर सकते। वायरसेस को हमारे सेल को हाईजैक करके उसे ऑर्डर देना पड़ता है कि भैया मेरी कॉपियां बनाओ। हमारे सेल वायरसेस के नौकर बन जाते हैं, स्लेव बन जाते हैं। बैक्टीरिया खुद को रिप्रोड्यूस करके आगे बढ़ा सकता है। ये बहुत फंडामेंटल एक जेनेरिक डिफरेंस है में। तो कमेंट थ्रेड में मुझे एक बार समझा दीजिएगा। आप में से जो भी बायो बैकग्राउंड के, आपको तो बहुत आसान लग रहा होगा सब, अच्छी बात है ना, आपको ये एडवांटेज है। जिस तरह मैथ्स वालों को कभी-कभी मैथ्स में एडवांटेज मिल जाता है। बहुत ही कम बैक्टीरिया ऐसे हैं कंपेयर टू वायरसेस जो इंसानों में बीमारियाँ पैदा कर देते हैं। ज़्यादातर हमारी अच्छी हेल्थ के लिए बहुत कारगर होते हैं और पृथ्वी की हेल्थ के लिए भी। मैंने आपसे गट फ्लोरा की बात की थी, याद आया आपको? हमारी जो पूरी प्लेलिस्ट है ना दोस्तों, हमारा ये पूरा जो सीरीज चल रहा है, इसकी चार प्लेलिस्टें बनी है। मैं कल के सेशन में चारों दिखा भी दूँगा, कमेंट थ्रेड में रहती, देख लेना। वो पूरी पूरी अच्छे से देखो चारों की। आज हमारी चार अलग अलग प्लेलिस्ट चल रही है, नॉलेज सीरीज भी चल रही है, उसके अलावा करंट अफेयर सीरीज सुबह आती है जिसमें हिंदू के एडिटोरियल्स आते हैं, उसके अलावा करंट अफेयर बूस्टर सीरीज चली रही है और PIB एनालिसिस भी है। ये सब आपके लिए, ये प्योरली सिविल सर्विसेज के लिए करोगे तो आपको बहुत फायदा होगा। वायरसेस को हम जिंदा नहीं मानते, उनको तो हम पार्टिकल मानते हैं, क्योंकि उनको कोई होस्ट चाहिए ही चाहिए। अगर उनको लंबे समय तक खुद को जिंदा रखना है, एनर्जी चाहिए और रिप्रोडक्शन के लिए। ज्यादातर वायरसेस बहुत खतरनाक होते हैं, ज्यादातर बैक्टीरिया अच्छे होते हैं इंसानों के लिए। एंटीबायोटिक से कभी-कभी हम कुछ वायरल जो कॉमन होते हैं उनके इन्फेक्शंस को ट्रीट करने का प्रयास कर सकते हैं। वैक्सीनेशन ही एकमात्र तरीका वैसे है वायरसेस को रोकने का। वैसे एंटीवायरल दवाइयां भी होती हैं जो बैक्टीरिया के खिलाफ तो बेकारी हो जाएँगी, क्योंकि दोनों का स्ट्रक्चर ही अलग है ना, तो दवाइयों का पाथवे भी अलग-अलग हो जाता है। आप याद करेंगे दोस्तों, पिछले साल अप्रैल में जब ये पूरी दुनिया में पेंडेमिक से लॉकडाउन लग गया था 2020 में, कितनी चर्चा हुई थी इसके ऊपर।
Corona virus, novel corona virus SARS-CoV-2 कैसे घुसता है और सेल के साथ चिपकता है और उसका पाथवे क्या होता है, डिजीज पाथवे कहते हैं। ये टर्म पे लास्ट ईयर खूब बात हुई थी, हमने भी आपके साथ काफी चर्चा की। अब अगर आपने पूरा सब टेक्नोलॉजी लगा के, कंप्यूटर्स लगा के, माइक्रोस्कोप्स लगा के, इलेक्ट्रॉन वगैरह सब करके आपने एग्जैक्ट पाथवे पता कर लिया, अब वो जो पूरा पाथवे है किसी कोरोना वायरस का हमारे सेल के साथ में, उसके हर स्टेप पे उसको रोक सकते हो। तो 5 7 8 प्रकार से वायरसेस को रोका जा सकता है। नोवेल कोरोना वायरस की दवाइयाँ जो लोग बना रहे हैं और वैक्सीन जो लोग बना रहे हैं, उन्होंने पहले उसके पाथवे को स्टडी किया, फिर ये देखा कि हम पाथवे में कहाँ इंटरवेंशन कर सकते हैं। That is why there are multiple ways the vaccines can be made. अगर किसी ने आपसे बड़ा मासूम सवाल पूछ लिया, एक तो ये जो मासूम सवाल होता है ना भैया बाबा, सबसे डेंजर होते हैं साइंस और टेक्नोलॉजी में, दिखने में मासूम और हरकतों में बहुत ही खतरनाक। अगर ये मासूम सवाल किसी ने पूछा कि why do we have multiple vaccines, why can we not have just one, और why do we not have just one, उसका आंसर ये because there is a certain pathway that the virus follows inside the cell, so at each point of that journey in that pathway you can have a different kind of an intervention possible. तो ये उत्तर थोड़ा सा ध्यान रखना, बढ़िया उत्तर था, मजा आ जाएगा अगर किसी ने वाइवा में पूछ लिया, सिलेक्शन गारंटीड है। अरे सिर्फ एक आंसर से सिलेक्शन होता तो क्या बात थी। तो बैक्टीरिया एंड वायरसेस दोनों स्प्रेड तो भैया एक समान तरीके से हो ही सकते हैं, being expose to droplets which are expelled when a person coughs और स्नीजेस इन योर विसिनिटी, इसीलिए तो मास्क लगाने को बोला जाता है ना, और इसीलिए लोगों से दूरी बनाने को बोला जाता है। जो इन्फेक्टेड है उनके करीब रहेंगे तो बैक्टीरिया वायरस दोनों ट्रांसमिट हो सकते हैं। और भारत में जो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस की प्रॉब्लम आई है उसमें ये तो बहुत बड़ा कारण रहा ही है ना, contact with infected surfaces and then touching your nose, इसीलिए बोलते हैं ना मास्क लगाओ और हाथों को साबुन से धो। Contact with infected body fluid through kissing और सेक्स और यूरिन और फीसीज, इससे तो एच आई वी एड्स का भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है। Contact with the infected animals और insects and transmission from mother to child during birth, हालाँकि वो हर किसी केस में नहीं होता है। तो प्यारे साथियों, एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी जो हुई, डब्ल्यू एच ओ ने नोवेल कोरोना वायरस हवा के जरिए फैलता है ये बताने में 12 महीने का समय ले लिया। पिछले साल फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई में इस पे बहुत बहुत डिबेट हुई थी कि ये जो वायरस पार्टिकल्स हैं ये एरोसॉल वर्सेस ड्रॉपलेट्स किसमें से ज्यादा फैलते हैं। ये लंबी डिबेट है ये फिजिक्स की, you will be very surprise. Aerosol और ड्रॉपलेट का कहाँ पे एक टर्निंग पॉइंट आता है, कहाँ पे उनकी बाउंड्री आती है, वो 5 माइक्रोमीटर होगा या क्या होगा, उसको लेके बहुत डिबेट है। और उसका उत्तर फाइनली फिजिसिस्ट ने दिया, वो ना बायोलॉजिस्ट दे पाए ना डब्ल्यू एच ओ वाले। और इस साल अप्रैल मई में डब्ल्यू एच ओ ने फाइनली स्वीकार किया कि हाँ वेंटिलेटेड रूम्स जरूरी हैं। ये पिछले साल नहीं बोला था क्योंकि ये ड्रॉपलेट्स वर्सेस, अ, एरोसॉल की डिबेट में उलझ गया था। डब्ल्यू एच ओ पहले ये बोल रहा था कि नोवेल कोरोना वायरस जाके नीचे गिर जाता है, फिर उसने बोला कि ऐसा जरूरी नहीं है और वो ट्रैवल लंबे समय तक कर सकता है, दूरी तक, इसलिए रूम्स को वेंटिलेटेड रखो। ये एडवाइजरी इस साल आई, पिछले साल नहीं। तो फिजिक्स भी इसमें इन्वॉल्व हो जाता है। आपको मजा आ रहा है ना इन सब चीजों में? मैं कोशिश कर रहा हूं आपको सोचने के तरीके बताऊं, वो बहुत जरूरी है।
अब अगर आपसे किसी ने पूछा कि हैंड सैनिटाइजर आपको इन्फेक्शन से बचाते कैसे हैं, तो उसका उत्तर ये है, इसके अंदर अल्कोहल्स होते हैं, एथेनॉल हो सकता है, प्रोपेनॉल हो सकता है, आइसोप्रोपेनॉल हो सकता है, और ये जितने भी होते हैं ये उसकी पूरी लिपिड लेयर को तोड़ देते हैं वायरस की। तो उससे क्या होता है कि जो आरएनए होता है या जो बैक्टीरिया होता है उनके बाहर की लेयर टूट जाती है, तो अंदर का जो न्यूक्लिक एसिड है आरएनए या डीएनए वो तो बेचारा अकेला पड़ा रह जाता है, तो उसकी मौत हो जाती है। एंड that is why इनकी कोटिंग को तोड़ने का काम ये सैनिटाइजर करते हैं, and then they become useless. समझ में आ गया आपको? तो आरएनए या डीएनए के पार्टिकल जो न्यूक्लिक एसिड के अंदर है उनकी जो सुरक्षा की कवच है उसको ये सारे तोड़ देते हैं। उसके बिना वो आरएनए डीएनए के पार्टिकल्स किसी भी काम के होते ही नहीं। They are so small, they are practically invisible. आ गया समझ में? Antibiotics are medications used to treat bacterial infections. There are many different types of antibiotics. ये अपने आप में पूरा पूरा विज्ञान है। जो लोग पूरा का पूरा फार्माकोलॉजी पढ़ते हैं, फार्मेसी करते हैं, उन्हें ये चीज़ें बहुत गहराई से पता है। तो आप में से कितने लोग फार्मेसी की पढ़ाई कर रहे हैं, कंफर्म कीजिए। और आज मैं फिर से एक बार सर्वे लेना चाहता हूँ, आप लोग किस शहर या किस टाउन के या किस गांव के हैं और किस राज्य के हैं, और अगले 6 से 12 महीने में कौन सी एग्जाम्स देंगे, एक बार कमेंट थ्रेड में बता दो। हर बच्चा करे ये, मुझे थोड़ा सा ये सर्वे भी आपका चाहिए। आगे बढ़ के जोश के साथ करो, सेशन को लाइक और शेयर भी करो। तो एंटीबायोटिक्स की अलग-अलग क्लासेस होती हैं, लेकिन अल्टीमेटली सबका काम वही है कि बैक्टीरिया को प्रजनन करने से रोको, उनको डिवाइड होने से रोको, जिससे कि नेक्स्ट जनरेशन हर कुछ घंटे में रेडी हो जाती हैं। और एंटीबायोटिक वायरल इन्फेक्शन पे कुछ भी नहीं कर सकते। वायरल इन्फेक्शन पे दरअसल कोई बहुत स्पेसिफिक मेडिसिन होती नहीं है, वो तो सिर्फ उनके पाथवे को ब्लॉक करने का काम करती है। वायरसेस को खत्म कर दें वो तो अल्टीमेटली आपकी इम्यून सिस्टम ही करेगा, जिसके लिए आप पूरी की पूरी वैक्सीनेशन की प्रक्रिया से गुजरते हैं। तो एक बार एक सरल सवाल और सरल जवाब से हम रूबरू हो जाएं। What is the difference between a medicine and a vaccine? अगर किसी ने सवाल पूछ लिया दवाइयों में और टीकों में क्या अंतर है, Medicines are always given to people who have already fallen ill, and vaccines are always given to people who are not ill today but who are healthy, so that they can develop an immune system and an immune picture inside themselves. दवाइयां उन्हें दी जाती हैं जो बीमार पड़ चुके हैं ताकि वो अंदर जाके कीटाणु मर जाएं, और टीके उनको लगाए जाते हैं जो आज हेल्दी हैं ताकि वो टीकों से आने वाले वायरस या बैक्टीरिया को सिस्टम पहचान ले, हमारा इम्यून सिस्टम उसकी पिक्चर बना ले, ताकि असली वायरस जब आएगा तो उसको मार सकें। तो फर्क समझ में आ गया? कमेंट थ्रेड में मुझे अंतर अच्छे से सरल भाषा में समझाओ, और ये बहुत ज़रूरी है कि आप पार्टिसिपेट करें। तो वायरल इन्फेक्शंस का मैंने बता दिया। और नॉर्मली क्या होता है कि आपके शरीर में अगर वायरस घुसा तो आपको बोला जाता है कि भैया रिलीफ ऑफ सिम्टम्स के लिए आप ये कुछ कोशिश करें जब तक कि आपका शरीर स्वयं ही उसको क्लियर ना कर दे। और बहुत सारा आपने एक टर्म सुना होगा वायरल लोड। वायरल लोड का मतलब होता है जो इनिशियल एक्सपोजर में कितने विरियन आपके शरीर में घुस गए। अगर ये बहुत ज़्यादा है तो शरीर को उतनी ही मेहनत करनी पड़ेगी। आपको बात समझ में आ गई? तो फाइनली जाते जाते प्यारे दोस्तों, एंटीवायरल मेडिसिन जो होते हैं वो उस वायरल लाइफ साइकिल को ही किसी ना किसी स्टेज पे रोकने का काम करते हैं, जो मैंने आपको बताया। अलग-अलग दवाइयों के नाम भी यहाँ दिए। अब तो सब लोगों को दवाइयों के नाम तक याद हो गए, 12 महीने का ऐसा घातक अनुभव रहा है।
तो कितने प्रकार के वैक्सीन्स हैं कोरोना वायरस के? सबसे पहला वैक्सीन बहुत सिंपल अप्रोच पे काम करता है, सीधे सीधे डीएनए और आरएनए के ही पार्टिकल्स ले लो और इम्यून सिस्टम में डाल दो। तो आपने अगर नोवेल कोरोना वायरस का सिंगल स्ट्रैंड आरएनए तीस हजार बेस पेयर वाला है, आठ या नौ जीन्स हैं केवल, उसमें छोटा सा वायरस है ये बिल्कुल, और तबाही कितनी बड़ी कर दी, उसी को डाल दो हमारे शरीर में, तो बाकी का वायरस डालने की जरूरत ही नहीं है, बहुत आसानी से बन सकता है। तो ये जो M R N A technique use की गई है messenger R N A Moderna company के द्वारा, मैंने उसके ऊपर एक डिटेल रिसर्च रिपोर्ट पढ़ी। ऐसा कहा जा रहा है कि ये एम आर एन ए तकनीक जो है ये अगले दस सालों में दुनिया की लगभग नाइन्टी परसेंट बीमारियों का इलाज कर देगी। Messenger RNA technique is being said to be the miracle technology which will ultimately bring to end some of the most dreaded diseases of mankind. क्योंकि उसमें सीधे सीधे आरएनए या डीएनए पार्टिकल को आप अंदर डाल के सेल को सीधे बोलते हुए करो, तो इससे तो बेहतर कुछ हो ही नहीं सकता है। और एमआरएनए पे अब बहुत इन्वेस्टमेंट होने वाला है। तो भैया अगर आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हो तो मुझे लगता है कि समझदार आदमी ऐसी कंपनियों की तरफ नजर रखेगा जो एमआरएनए टेक्निक में काम करने वाली है। मैंने आपको हिंट दी, सोचिएगा। फिर दोस्तों लाइव एटेन्यूएटेड वैक्सीन्स होती हैं, जैसा कि आप बहुत अच्छे से जानते ही हैं। जब आप लाइव एटेन्यूएटेड वैक्सीन की बात करते हैं तो इसमें जो एक्चुअल वायरस है नोवेल कोरोना वायरस का, उसी का एक कमजोर वर्जन डाल दिया जाता है। इनएक्टिवेटेड में पूरा नोवेल कोरोना वायरस उसको जला के मार डालेंगे, टेम्परेचर से मारेंगे, केमिकल से मारेंगे और फिर उसको शरीर में डालेंगे ताकि इम्यूनिटी बने। तो ये आपका कोवैक्सीन है, इनएक्टिवेटेड वायरस यानी कोवैक्सीन वाला जितना हमारा वैक्सीन खुद का अपना स्वदेशी भारत का बना। फिर वायरल वेक्टर वैक्सीन होता है, तो ये आपकी कोविशील्ड वाली है जो आपको पता है ब्रिटेन से बन के आई है, यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड और एस्ट्राजेनेका, और इसका मैन्युफैक्चरिंग किया आदर पूनावाला ने एस आई आई पुणे में। एस आई आई का फुल फॉर्म बता दो। तो ये नॉन रेप्लिकेटिंग वाला कोविशील्ड होता है। और तीसरा होता है प्रोटीन सब यूनिट। समझ में आया आपको? अरे भाई नोवेल कोरोना वायरस में आपको हमको सबसे ज्यादा दिक्कत किस चीज से है? स्पाइक प्रोटीन से ना, उसी को निकाल लो अलग। अब ये प्रोटीन्स जो होते हैं ना, मैं आगे बात करूंगा इसके ऊपर, खूब लंबा कोर्स है हमारा, बात करते रहेंगे महीनों तक। आप चाहते हो ना सीरीज चले, यस और नो बताओ। ये जो प्रोटीन्स होते हैं ना, स्पाइक प्रोटीन्स, हजारों हजारों मॉलिक्यूल से मिलके बनते हैं, बहुत कॉम्प्लेक्स होते हैं। लेकिन अब क्या हुआ, दुनिया में एग्जा स्केल के कंप्यूटर्स आ गए, क्राउड सोर्स एग्जा स्केल कंप्यूटर, जैसे पांडे लैब स्टैनफोर्ड में है। इसमें प्रोटीन को स्टडी करने को कहते हैं protein folding. You study three dimensional structures of protein folding. कोई प्रोटीन कैसे फोल्ड होता है, उससे पता चलता है कि जो वैक्सीन हम लगाएंगे उसका मॉलिक्यूल कहां घुसेगा प्रोटीन में जाके। तो ये आजकल एक या दो दिन में प्रोटीन फोल्डिंग की स्टडी हो जाती है, तो फटाफट मालूम चल जाता है वैक्सीन कैसे बनाना। ये करने के लिए पहले सालों लगते थे। तो अगर कोई आपको बोलता है कि भाई उन्नीस सौ पचास, साठ, सत्तर, अस्सी में भारत में वैक्सीन आने में बीस बीस साल लगते थे और आजकल तो बीस दिनों में, बीस हफ्तों में, बीस, वो इसलिए क्योंकि प्रोटीन फोल्डिंग स्टडी करने के लिए एक्सा स्केल कंप्यूटर आ गए दादा, जो पहले नहीं थे। ये वैज्ञानिक लॉजिकल जवाब है। तो आप वैज्ञानिक और लॉजिकल तरीके से सोचिए लाइफ में, तो आपको कोई उल्लू नहीं बना पाएगा। समझ रहे हैं ना आप? इससे आपको बहुत सारे लाइफ में सोचने के तरीके मिलेंगे इस कोर्स से। तो जो प्रोटीन सब यूनिट होती है उसमें आप सीधे सीधे वो स्पाइक प्रोटीन ही अलग कर लेते हो, तो हमारा शरीर सीधे उसी से लड़ना सीख जाता है, तो सेल के अंदर घुस ही नहीं पाएगा। तो ये जो एम आर एन ए वैक्सीन का मैंने आपको अभी बताया, ये एक जादू है और ये जिस तरह से आने वाले 10 सालों में मेडिसिन को रेवोल्यूशनाइज करने वाला है, तो आईएएस की तैयारी करने वालों को आने वाले सालों में एमआरएनए पे बहुत पढ़ना पड़ेगा। भैया इतना आपको बता दें, बायोलॉजी से नफरत है तो बैड न्यूज़, क्या कर सकते हैं। तो कमेंट थ्रेड में एक बार मुझे बता दीजिए, DNA RNA vaccine versus live attenuated versus inactivated versus sub unit versus viral vector के बीच के मूल अंतर क्या है। ये जो आपने अभी इन्फोग्राफिक देखा है, रुपए में 100 पैसे वाला इन्फोग्राफिक है भैया, इसको अच्छे से ड्रॉ कर लेना और अच्छे से याद कर लेना और मुझे बताओ कोवैक्सीन किस तरह का है और कोविशील्ड किस तरह का है। अभी मैंने आपको पढ़ा दिया है, ठीक है प्यारे दोस्तों। अब आते हैं Giant Viruses पे। क्या बात कर रहे हो सर, ये वायरसेस से वैसी तकलीफ और क्या जायंट वायरस भी होते हैं? अरे भैया ये जो प्रकृति है ना, इसमें ऐसे ऐसे जादू हैं और ऐसे ऐसे सीक्रेट छुपे हुए हैं कि पूछो मत। एक बहुत बड़ा सीक्रेट कुछ सालों पहले वैज्ञानिकों को पता चला। क्या था वो? आज तक ये मानते थे कि वायरस तो एकदम नीचे की तरफ आएंगे नैनोमीटर स्केल पे, फिर उनको पता चला ये तो माइक्रोमीटर स्केल पर भी हैं। अब बोलने में नैनो माइक्रो लोग एकदम से विजुअलाइज नहीं कर पाते, मैं आपको करवाता हूं। मिली माइक्रो नैनो पिको। अब मिली में ten to the power minus three है, माइक्रो में ten to the power minus six है, नैनो में ten to the power minus nine है। तो ये ten to the minus ten to the power minus three और माइनस सिक्स में आप सीधे एक हजार गुना छोटे हो जाते हैं। तो ये तो बहुत बड़ी बात है ना, कोई एक चीज ये है और इससे एक हजार गुना और फिर उससे एक हजार गुना, तो ये तो स्केल का बहुत विशाल अंतर हो गया। आप ऐसा सोच के देखिएगा, हाथ में एक टेनिस बॉल है, उसको एक हजार गुना बड़ा बनाना है और फिर वो जो बना उसको एक हजार गुना, ये फर्क है मिली और नैनो के बीच में। अब आपको थोड़ा सा आसान होगा। Giant Viruses जब पता चले तो वैज्ञानिकों ने कहा जायंट वायरस यानी gyrus, G I R U S, ये बैक्टीरिया से भी बड़े होते हैं और ये न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक डीएनए वायरसेस होते हैं, इनको कहते हैं एनसीएलडीवी। क्या बोलते हैं? Nucleocytoplasmic large DNA viruses, NCLDV। ये थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा यार, क्या कर सकते हैं। अब जो है सो है, अब इतना बड़ा वायरस है तो उसका नाम भी तो बड़ा रखेंगे, नहीं तो नाराज होगा तो यहां वहां भागेगा, तांडव करेगा। इनके जीनोम बड़े लंबे चौड़े होते हैं। जैसा मैंने आपको बताया, जब वैज्ञानिकों ने पिछले साल जनवरी में सबसे पहले चीन के वैज्ञानिकों ने इसका सीक्वेंसिंग किया था, they were shocked to see इसकी सिर्फ तीस हजार बेस पेयर है और इसमें सिर्फ आठ या नौ जीन्स निकली। तो उन्हें पता था कि जायंट वायरसेस तो कितने बड़े होते हैं, तो उसके सामने तो नोवेल कोरोना वायरस कुछ भी नहीं था। गलती इंसानों से ये हो गई कि हमने अब अट्ठारह महीने हो चुके हैं, हमने इस नोवेल कोरोना वायरस को पूरी दुनिया में फैलने का इतना समय, इतना समय, इतना समय दे दिया, कोने कोने में और अब वो म्यूटेट करा, वो उसका काम है, उसकी प्रवृत्ति है, नेचुरल एवोल्यूशन इसी को कहते हैं, प्रेशर ऑफ नेचुरल सिलेक्शन। तो इसलिए आपको म्यूटेंट म्यूटेंट म्यूटेंट, तो जो एंसेस्टर वायरस था जो पहले आया था उससे सारे वेरिएंट निकल कर आए, उसमें से आपका डेल्टा वेरिएंट निकल कर आया, उसमें से डेल्टा प्लस निकल कर आ गया। तो ये निकलते ही जाएँगे, ये रुकने वाले नहीं है। तो वो मतलब B one six seven one two six one seven two one, फिर वो आगे और और बेचारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम वाले कहाँ तक याद रखोगे, मुझे तुम्हारा टेंशन है, वायरस तो बाद में। तो प्यारे दोस्तों ये है N C L D V और इनका जीनोम बड़ा भयंकर बड़ा होता है। चार बड़े जायंट जो हैं, मेगा वायरस चिलेंसिस, पेंडोरा वायरस मतलब पेंडोरा बॉक्स खुल गया, पीथो वायरस, मिमी वायरस, और मिमी वायरस एक पूरा जीनस है वायरसेस का, मिमी विरिडी में। Amoeba serve as their natural host, बेचारे अमीबा, उनके शरीर में मिमी वायरस घुसे पड़े हैं। और ये आज नहीं हुआ है, जब से जीवन आया है पृथ्वी पे, वायरसेस, वायरसेस आए कहां से, उसके ऊपर भी एक स्लाइड है, आपको बहुत मजा आएगा। ये लाइफ का स्ट्रगल है पूरा, एवोल्यूशनरी बैटल इसको कहते हैं। अमीबा के शरीरों में ये Giant Viruses मिलते हैं और वो वहां पे घुसे हुए और अमीबा उनसे लड़ते रहते हैं और उनसे कोई मुक्ति नहीं है। अब आप एक बार इस साइज को देखें, फिर मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड पे लेके जाता हूं, क्योंकि इसको देखकर आप अगला अप्रिशिएट कर पाओगे कि जब हम इनकी साइज की बात करते हैं ना तो हमारा आशय एक्चुअली क्या है। ये आपने एक बार देख लिया। हमने आपको बताया था ना कि भाई वायरसेस जो हैं वो इस रेंज में दिखाई देते हैं। ये नैनोमीटर दिख रहा है नीचे तुमको, ये नैनोमीटर स्केल पे दिख रहे हैं। फिर थोड़े बहुत वायरसेस थोड़े बड़े हो जाते हैं, लेकिन बैक्टीरिया तो माइक्रोमीटर स्केल पर ही आपको मिलते हैं, मिलीमीटर स्केल पे तो कुछ होता ही नहीं है ना, <clears throat> ना वायरसेस ना बैक्टीरिया। <clears throat> अब ये आपको हम कुछ यहाँ बता रहे हैं comparison of viruses and bacteria. तो इसमें आपको दिखेगा कि जो मिमी वायरस है वो तो बैक्टीरिया से भी आगे निकल गया, वायरसेस ब्लू कलर में, पर्पल में, बैक्टीरिया ऑरेंज कलर में दिख रहे हैं आपको। अब वो देखो मिमी वायरस तो सारे बैक्टीरिया को छोड़ के आगे निकल गया। आपको ये पढ़ते आ रहा है ना डेटा इंटरप्रिटेशन, और जीनोम साइज बेस पेयर में बता रहा हूं, तो जो मिमी वायरस सबसे ऊपर है उसमें 12 लाख बेस पेयर हैं। अब आप ये देखिए कि हमारे कोरोना वायरस में तो केवल 30,000 बेस पेयर हैं, तो आपको स्केल का अंतर अब समझ में आया होगा। ये है मेगा वायरस चिलेंसिस, इसका कैसा स्ट्रक्चर है देखो। ये है पीथो वायरस, अरे बाप रे बाप, 1.5 माइक्रोमीटर लंबा है। अभी तक के सबसे खतरनाक वायरसेस में से सबसे बड़े वायरसेस में एक। पीथो वायरस के साथ एक और प्रॉब्लम वैज्ञानिकों को पता चला कि ये बाकी के सारे वायरस तो जब तक होस्ट को हाईजैक नहीं करते काम नहीं बनता। This pitho virus is actually far more independent and it also has some replication machinery of itself. तो अगर आप अब पीछे जाओ 350 करोड़ साल, कहीं ना कहीं एवोल्यूशन की स्टेज में ऐसा हुआ कि शायद ये बैक्टीरिया बनते बनते वायरस बन गया, या ये प्रॉपर एक ऑर्गेनिज्म का यूकैरियोटिक सेल बनते बनते वायरस बन गया। अल्टीमेटली वायरस में होता क्या है, तीन चीजें होती हैं, जेनेटिक मटेरियल, कवरिंग और प्रोटीन्स। तो उसी से तो बाकी चीजें बनती हैं। तो ये और कुछ ना बनते हुए वायरस बन गया। हो सकता है ये कुछ और बनने की एवोल्यूशनरी यात्रा पे रहा हो और मामला गड़बड़ हो गया रास्ते में। ऐसे ही होता है ना, और क्या होता है। ये है पेंडोरा वायरस, 1 माइक्रोमीटर।
तो ये सारी चीजें हमें बताती हैं कि प्रकृति में काफी ज्यादा वेरिएशन है। समझ में आया आपको? यहाँ एक और फैक्ट इंटरेस्टिंग है, एचआईवी वायरस में केवल 9 जीन्स है, तो उस सेंस में तो वो काफी हद तक नोवेल कोरोना वायरस के जैसा ही है। तो जब मैंने आपको बोला नोवेल कोरोना वायरस, ये रहा, this is novel corona virus, आपको इसमें कितने बेस पेयर दिखाई दे रहे हैं? 30,000। बेस पेयर से हमारा क्या आशय होता है? एटीसीजी याद है आपको? तो भैया अब मुझे बताइए, डीएनए में आपको एटीसीजी मिलते हैं ना, तो आरएनए में क्या होता है? कुछ यूरेसिल नाम की चीज आ जाती है, और बेस पेयर यानी वो जो शुगर की बैकबोन के ऊपर पूरे इनके पेयर्स होते हैं, जिससे ये पूरा वाइंडिंग होकर चलता है डीएनए में। तो मुझे बताइएगा डीएनए और आरएनए का बेसिक अंतर। तो ये 30,000 बेस पेयर है केवल, तो नोवेल कोरोना वायरस तो बहुत ही छोटा है। तो अब अगर हम बात करते हैं Giant Viruses में इनके एवोल्यूशन की, तो वैज्ञानिक ये बोलते हैं, जिन्होंने अभी तक इसको बहुत गहराई से स्टडी किया है, कि ये आए कहां से वायरस पृथ्वी पे। Theory for the origin of virus says that they emerged either from a type of degenerate cell. मतलब हो सकता है कि पहले वायरसेस नहीं थे, पहले प्रॉपर, प्रॉपर सेल्स के रूप में ये थे, और उसके बाद एवोल्यूशनरीली उनका डीजनरेशन हो गया और वो खुद को रेप्लिकेट अब नहीं कर पाते हैं, लेकिन सेल बाउंड्रीज उन्होंने त्याग दी और वो वायरस बन गए। समझ में आया आपको? वैसे कंप्यूटर का जो वायरस होता है प्यारे दोस्तों, उसको कहते हैं vital information resources under siege, V I R U S. लेकिन ये वायरसेस प्रॉपर वायरसेस हैं, इनको vital information resources under siege नहीं कहेंगे, वी आई आर यू एस। और आपको पता है ना, अभी वहां पे कॉलोनियल पाइपलाइन हैक हो गई थी और बिटकॉइन में रैंसम ली थी, बहुत बड़ा कांड हुआ। वायरस याद आया तो मुझे वो साइबर हैकिंग का इंसिडेंट, कितनों को याद है, कितनों ने पढ़ा बताओ। हम हमारे Current Affairs सीरीज में कवर कर रहे हैं तो वो देखते चलो। लेकिन साथ ही साथ वैज्ञानिक कहते हैं ये भी संभव है कि आज के जो आधुनिक विषाणु हैं उनके जो एंसेस्टर्स थे, पितामह लोग, they might have provided the raw material for the development of cellular life. अब एक बहुत बड़ी बात आप ये समझिए कि हमारे शरीर में 8 से 10% हमारा जो जीनोम है वो वायरसेस का है, क्योंकि एक बार वायरसेस ह्यूमन सिविलाइजेशन में आ गए तो वो पीछे अपना पूरा डीएनए आरएनए छोड़ते हुए चलते हैं, अगली पीढ़ी में थोड़ा सा पोर्शन कैरी हो जाता है। तो इंसानों के जीनोम में 8-9% वायरसेस का जीनोम है, जो लाखों सालों में, मैंने आपको war of the worlds movie का एंड की कमेंट्री बताई थी, आप में से कितनों ने वो मूवी देखी? मैंने आपसे कहा था ना वॉर ऑफ द वर्ल्ड देख लेना, क्योंकि एंड के 2 मिनट में जो कमेंट्री थी उसी में तो सार है मानव जीवन का कि हम कैसे जिंदा बचे हुए हैं। इसलिए मैं जो बातें बताता हूं थोड़ी फॉलो किया करो, और भी इसमें बहुत कुछ है, देखिएगा, बहुत डिटेल है, अच्छे से पढ़ना, समझ नहीं आया तो घबराना मत, एटलीस्ट कहीं शुरुआत तो हो रही है। Universe's phone number, अब मैं आपको एक ऐसी चीज दे रहा हूं, एक ऐसा फोन नंबर दे रहा हूं जो आपको याद रखना है, लेकिन ये सिर्फ फोन नंबर नहीं है, ये तो स्केल्स यूनिवर्स है। यूनिवर्स का जो पैमाना होता है ना, उस पैमाने को याद रखने का एक बहुत सरल तरीका ढूंढ लिया है, और वो सरल तरीका क्या है? वो सरल तरीका है एक फोन नंबर, triple five seven double one two triple five. क्या नंबर है भैया? Triple five seven double one two triple five. तो ये क्या है triple five seven double one two triple five? ये नंबर सबसे पहले याद रखो और अभी के अभी 5 बार बोलो। <clears throat> सबसे पहले तो ये देखो, आपको ये अच्छे से पता है ना, 1 से आप नीचे जाते हो तो milli micro nano pico femto atto आता है, उसके बीच में डेसी सेंटी भी है। ऊपर जाते हो तो deca hecto kilo mega giga tera, उसके आगे क्या आता है बताइए?
अब उसके आगे पेटा आएगा, फिर और योटा जोटा सब आएगा। तो ये आपकी मेट्रिक स्केल होती है। अगर आप बड़े ध्यान से देखेंगे तो पहले हम छोटे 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 नीचे की तरफ चलते हैं। तो अगर आप अस यानी इंसान उसको वन मान लें, क्योंकि हमारा ओवरऑल साइज अब वन मीटर मानिए, तो नीचे आप जाएंगे तो जो सेल होता है, नंबर हमने आपको क्या बोला था, triple five seven double one two triple five, याद है ना? तो अगर आप नीचे नीचे जाएंगे तो ये ten to the power minus five, उसके नीचे जाओगे एक single atom ten to the power minus five और नीचे, उसके नीचे जाओगे तो आपको मिलेगा nucleus ten to the power minus five, यानी ten to the power minus fifteen पे न्यूक्लियस आता है, फेमटोमीटर, समझ में आ रहा है ना? तो नीचे से ऊपर आओगे तो फाइव फाइव फाइव, वो ट्रिपल फाइव का आ गया, फिर ऊपर वन आ गया, तो हमने नंबर क्या देखा था, ट्रिपल फाइव, फिर अब आगे सेवन डबल वन, तो बीच में तो वन है। अब into ten to the power seven कर दोगे तो पृथ्वी आ जाती है, into ten to the power eight यानी एक टेन जोड़ा आगे, तो ये सेवन यहां से निकला, वन यहां से निकला, समझ में आ रहा है ना? फिर आगे जाएंगे तो जुपिटर और सन के केस में आप इतना ज्यादा अंतर यहां पे नहीं कर रहे हैं, सिर्फ वन का अंतर आ रहा है, तो सेवन डबल वन, मतलब जुपिटर से ओवरऑल वॉल्यूम वाइज ये दस गुना होगा। उसके बाद एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, पृथ्वी से सूर्य की दूरी वो दो, फिर मतलब वो सौ गुना बड़ी हो जाएगी सूर्य से, फिर उसके आगे फाइव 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 यूनिवर्स तक का, तो मतलब ten to the power this. तो ये हमारा यूनिवर्स का फोन नंबर है। अगर इंसान को वन मान लिया जाए तो ten to the power minus five पहले के नीचे की स्केल, फिर into ten to the power minus five, फिर इंटू दिस, और ऊपर जाएंगे तो ten to the power seven into ten to the power one into ten to the power one into ten square into ten to the power five into five into five, पूरे यूनिवर्स की स्केल संपूर्ण ब्रह्मांड से लेके एक एटम के न्यूक्लियस तक मैंने आपको एक ही फोन नंबर में बता दी, जो है triple five seven double one two triple five. एक बार ये नंबर डायल करके देखना, जादू होगा, जादू, गारंटी, मजाक नहीं करता ऐसे मामलों में। आ गया समझ में? तो अगर आपको मजा आ रहा है तो मिशन पीटी को कंट्रीब्यूट करते चलें, और हमारी बेस्ट विशेस हमेशा आपके साथ है, लिंक दी हुई है हमने, आगे बढ़िए और थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन कर ही दीजिए। प्यारे दोस्तों, आज के एग्जाम क्वेश्चंस तैयार हैं, अपने आंसर्स कमेंट थ्रेड में शेयर कर देना, वन टू एंड थ्री। बहुत प्यारे क्वेश्चन है, सोच समझ के उत्तर देना, जोश के साथ करो, ज्यादा से ज्यादा गलत होगा ना और क्या होगा। और उसके अलावा आज का ऐसे टाइप क्वेश्चन ये रहा, एक क्वेश्चन दे रहा हूं और इसका आप सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ शब्दों में जवाब दीजिए, मजा आएगा अगर पार्टिसिपेट करेंगे। इसी के साथ आज की क्लास यहीं समाप्त करते हैं। फिर से मैं आपको याद दिला दूं my dear students, हमारे अभी बहुत शानदार COURSES आ रहे हैं, S N T cracker and S N T cracker combo, जरूर जरूर एनरोल कीजिएगा, हमें बहुत खुशी होगी। और ये सब COURSES हमारे छह जुलाई से शुरू हो जाएंगे। तो आज की हमारी क्लास में इतना ही, अब हम कल मिलेंगे आपके साथ Environment और Ecology की अगली क्लास के साथ। नमस्कार, जय हिंद।